kainchi dham जाना है नीम करोली बाबा के आश्रम में, वो भी बजट में। मेरे पास प्लान है, सुनो। चार हजार जेब में रखो, ट्रेन लेके आ जाओ काठ गोदाम। और इस रेलवे स्टेशन पे आने के लिए आपको किसी बड़े स्टेशन से ट्रेन पकड़नी होगी, जैसे लखनऊ जंक्शन या फिर दिल्ली। ऐसे स्टेशन से आपको आसानी से ट्रेन मिल जाएगी और चार सौ से छह सौ में आपको ट्रेन का टिकट भी मिल जाएगा। यहाँ से आश्रम के लिए बस की टिकट होगी दो सौ से तीन सौ के बीच और आप शेयरिंग ऑटो से भी आ सकते हो। स्टेशन से आश्रम की दूरी है छत्तीस किलोमीटर। आश्रम में पहुंचते ही सबसे पहले बाबा के दर्शन करो और तुम्हारे मन में जो भी इच्छा है यहाँ बोल दो, क्योंकि इस आश्रम की कहानी तो आप सभी को मालूम ही है। रहने के लिए तो आप आश्रम में भी रह सकते हो, बस आपको वहाँ के मैनेजर से बात करनी होगी और अगर जगह खाली होगी तो वो आपको रहने देंगे। और सिर्फ तीन दिन ही रहना अलाउ है आश्रम में। और अगर आपको आश्रम में जगह नहीं मिलती तो आप होटल भी ले सकते हो, जो कि आपको पाँच सौ से हजार के बीच मिल जाएगी। और खाना खाने के लिए आपको आश्रम के बाहर बहुत सारे रेस्टोरेंट और होटल मिल जाएंगे, जहाँ आप आराम से सौ से डेढ़ सौ के अंदर खाना खा सकते हो। फ्यूचर के लिए सेव कर लो, अपने ट्रैवलर दोस्तों के साथ शेयर करो और फॉलो करना मत भूलना।